हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई यूटूब चैनल मैं थी जी जी आप सबका एक बाद फिर से हारदिक स्वागत है तो आज हम सीखेंगे यल सीएम और यसीफ तो सबसे पहले यल सीएम क्या होता है लीश्ट कामन मल्टीपल यसीफ क्या होता है हाइस्ट कामन फैक्टर इसमे के बारे जैसे ही हमारा मल्टीपल फैक्टर क्लियर होगा उसके बाद हमें यल सीएम यसीफ चुटकी में हम साल्ब कर लेंगे चुटकी में सीख जाएंगे हम तो सबसे पहले चलिए देखते हैं इसको मल्टीपल फैक्टर तो हम एक्जांपल के थूरू समझाएंगे आपक हम कहेंगे कि ये बी संख्या का फैक्टर है और बी संख्या जो है ये से पूरी विभाजित हो रही है अब बी को हम क्या कहेंगे मल्टीपल कहेंगे यानि कि जो फैक्टर होता है वो संख्या को काड़ देता है पूरी तरीके से और जो मल्टीपल होता है वो किसी दी वोई संख्या से पूरी तरीके से कड़ जाता है clear? अब चलिए example के थूरू भी दिखा देते हैं तो बारा का factor यानि बारा का गुडनखन यानि कि बारा से छोटा होगा और उसी बारा को पूरी तरीके से भाजित कर देगा तो बारा से छोटे कौन से संख्या होती है जो बारा को काट दे एक होगी दो होगी तीन होगी चार होगी च्छै होगी बारा अब बारा की गुड़ज की बात करेंगे तो बारा में एक, दो, तीन continuously multiply करते जाएंगे तो हमें गुड़ज मिल जाता है यानि कि गुड़ज जो होता है वो बारा से जादा होगा ठीक है? अब आएए LCM सीखते हैं तो LCM क्या होता है? इदा least number which is exactly divisible by each of one of the given number is called their LCM यानि अगर हम दो या दो से अधिक संख्याएं कोई ले रहे हैं तो उनका LCM जब ग्याद करेंगे तो पहले हम उनका गुड़ज लिख लेंगे फिर उस गुड़ज में जो सबसे कम वाला गुड़ज होगा जो दोनों में कामन होगा वह हमारा LCM होता है चलिए एक्जामपल ले करके सीख जाते हैं तो एक्जामपल हमने ले लिया कि एक number 8 ले लिया एक 12 ले लिया उसका LCM find out करना है तो 8 का गुड़ज हो गया 8, 16, 24 यह आगे तक जाता रहता है अब 12 का गुड़ज करेंगे तो 12, 36 24, 48 ठीक अब इसमें जो सबसे कम वाला मल्टीपल है वो है 24 तो इस तरीके से हमारा least common multiple LCM 24 हो जाएगा अब आईए हम ESCF के बारे में सीखेंगे तो ESCF क्या होता है ESCF of 2 or more than 2 numbers is the greatest number that divides each them exactly यानि कि highest common factor जो होता है ना 2 या 2 से अधिक संख्याओं का जब हम गयात करेंगे तो उसमें जो highest पहले तो हम सब दोनों संख्याओं का में जो सबसे ज़्यादा वाला factor होगा जो दोनों में कामन होगा वही हमारा जो है ESCF होता है अगर हमने चलो एक question भी ले लिया 8 और 12 का ESCF find out करना है तो 8 का फैले factor हमने ले लिया 8 का factor क्या हो जाएगा 8 का factor 8 से कम होगा तो 1, 2, 4, 8 होगा अब 12 का factor लिखेंगे 12 का factor 1, 2, 3, 4, 6, 12 अब इसमें highest जो ज़्यादा वाला factor है मतला नाम सही आपको clear हो रहा है कि highest common factor यानि इनके factor में जो सबसे ज़्यादा वाला factor है जो कमन है दोनों में वही वाला हमारा ESCF होता है तो इसमें 4 सबसे ज़्यादा है इसके बाद कोई ज़्यादा दूसरी संख्या नहीं है जो दोनों में common है तो यानि कि ESCF हमारा 4 हो जाएगा 8 और 12 का इस तरीके से हमने आपको ESCF, LCM और multiple factor के बारे में बताया और अगर आपको इससे और आगे भी सीखना है कि LCM आप fraction number, ESCF आप fraction number और methods कैसे find out करते LCM और SCF तो इस सब के बारे में जानने के लिए आपको सबसे पहले हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए ताकि मैं जब अगली क्लास में आपको बताऊंगा तो आप अच्छी तरीके से वो चीजे सीख पाएंगे तो आज के लिए बस इतना ही अब मेरे चैनल को जरूर से सबस्क्राइब कर दीजिए थैंक यू, थैंक यू सो मच